हेलो दोस्तों, Railway ki Pathshala में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज हम देखने वाले हैं रेलवे भर्ती परीक्षा दो हज़ार उन्नीस के लिए हमने साइंस की क्लास शुरू कर रखी है। उसमें आज हम देखेंगे केमिस्ट्री की क्लास नंबर सेवन और ओवरऑल हमारी जो क्लास है वो यहाँ पर अड़तालीस यहाँ पर होने वाली है। आज यहाँ पर रासायनिक जो बंध है, chemical bond है, उनको यहाँ पर देखने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन यहाँ पर रेलवे के लिए यहाँ पर रिलीज हो गया है। तो आपके फैमिली में, आपके रिलेशनशिप में, आप में से अगर कोई इंटरेस्टेड है लेने में तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। यहाँ पर आपको रेलवे के लिए जो बेस्ट एडुकेटर है Unacademy के, उनके द्वारा यहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा, जो आपके अपने आप में टॉप बेस्ट फैकल्टी हैं। यहाँ पर इनका सब्सक्रिप्शन होता है और यहाँ पर इनका स्पेशली एक S S C bank plus railway के लिए एक कॉम्बो भी है, अगर आप उसको लेना चाहते हैं, जिसमें आप रेलवे बैंक और रेलवे बैंक एस एस सी के कोई भी स्टूडेंट हैं तो आप एक साथ इनका जो सब्सक्रिप्शन है उसको ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक दिया गया है और यहाँ पर टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए आप हमारा कोड है खेमराज टेन, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक दिया है, वहां से अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वहां से गाइज इनको आप बाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आपके रासायनिक बंध के बारे में, यानी कि आपके chemical bond के बारे में। पहले आपको ये बताते हैं कि chemical bond होता क्या है, यानी कि रासायनिक बंधन होता क्या है। तो देखिए, जब आपके कोई भी तत्व होते हैं, है ना, तो उनके जो परमाणु होते हैं ना, वो अपना अष्टक पूरा करने के लिए क्या करते हैं, अन्य जो अणु होते हैं उनके साथ क्या कर देते हैं, एक प्रकार से आकर्षण बल दिखाते हैं। यानी कि जब आपके दो या दो से अधिक आयन होते हैं, अणु जो होते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं और एक आकर्षित होकर क्या बनाते हैं, एक अणु का निर्माण करते हैं। तो इसी चीज को बोलते हैं रासायनिक बंध, यानी कि दो अणुओं के बीच, दो आयनों के बीच, दो से अधिक मान हो सकते हैं, दो या दो से अधिक आयनों के बीच जो आपका क्या आकर्षण बल होता है, अट्रैक्शन जो फोर्स होता है, उसे बोलते हैं रासायनिक बंध। अब देखिए रासायनिक बंध वैसे तो बहुत प्रकार के होते हैं, लेकिन हम पढ़ेंगे तीन चार के बारे में जो आपके एन सी ई आर टी की बुक में है उनके बारे में। एक पढ़ेंगे आयनिक बंध यानी कि ionic bond, एक होता है सहसंयोजक यानी कि covalent bond, एक होता है उपसहसंयोजक, एक आपका होता है जो हाइड्रो आपका जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो। इनके बारे में पढ़ेंगे, ये अपने लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। पहला बात करते हैं आयनिक बंध, ये आपके रेलवे ग्रुप डी में बहुत बार पूछा गया था। आयनिक बंध की जो प्रॉपर्टी होती है ना, यहां से तो देखिए आयनिक बंध के बारे में बात करते हैं। आयनिक बंध होता क्या है, तो देखिए जब आयन जो होते हैं ना, आयन के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, धनायन और ऋणायन दो दो आपके आयन होते हैं। तो मान लीजिए धनायन जो होते हैं और ऋणायन जो होते हैं उनके पास क्या होता है, मान लीजिए आपको दो एग्जाम्पल लेके मैं आपको बताऊं। मान लीजिए एक आपका सोडियम है, तो सोडियम के पास क्या है, सोडियम के पास ग्यारह इलेक्ट्रॉन होते हैं और ग्यारह ग्यारह इलेक्ट्रॉन होने के कारण उसे हम कहते हैं दो आठ एक इलेक्ट्रॉन के विन्यास। अगर हम क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन के पास सत्रह इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसका इलेक्ट्रॉन विन्यास लेके तो वो आपका होता है दो आठ सात। अब देखिए जो सोडियम होता है वो Na plus के रूप में चला जाता है एक इलेक्ट्रॉन त्याग करके, और जो क्लोरीन होती है एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके Cl minus form में आ जाता है। तो होता क्या है यहां पर देखिए गड़बड़ क्या होती है, गड़बड़ ये होती है कि जो सोडियम है उसके पास एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, है ना, और जो क्लोरीन भाई साहब हैं उनके पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर दोनों में क्या होता है, एक प्रकार से आकर्षण होता है, अट्रैक्शन होता है। तो क्या करते हैं, ये दोनों आपस में बंध बना लेते हैं और सोडियम जो है अपना एक इलेक्ट्रॉन इस भाई साहब को दे देते हैं। इस वजह से सोडियम Na plus रूप में आ जाता है और क्लोरीन Cl minus रूप में। अब बताइए इसका भी अष्टक पूरा हो गया, इसका भी अष्टक पूरा हो गया। तो परिभाषा क्या हो जाएगी आयनिक बंध की, जब विपरीत आवेश वाले दो आयन होते हैं उनके बीच जो आकर्षण बल उत्पन्न होता है उसे हम क्या बोलते हैं, आयनिक बंध। यानी कि विपरीत विपरीत आवेश वाले जो आयन होते हैं उनके बीच उपस्थित स्थिर विद्युत आकर्षण बल को ही ionic bond कहते हैं। प्रश्न सीधा सिंपल सा है कि भाई ionic bond किन के बीच पाया जाएगा, आयनों के बीच। बस देखिए अब इसकी जो प्रॉपर्टी है वो आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके जो गुण है बहुत इंपॉर्टेंट है, रेलवे ग्रुप डी दो हज़ार अठारह में पूछे गए थे। देखिए पहला जो गुण है वो ये है कि भाई इसकी प्रकृति कैसी होती है, दिखने में कैसा होता है, नेचर कैसा होता है। तो जो भी पदार्थ होते हैं जिनके बीच आयनिक बंध पाए जाते हैं उनकी प्रकृति होती है वो आपके क्रिस्टलीय ठोस होते हैं। कैसे होते हैं, क्रिस्टल के रूप में पाए जाते हैं, है ना, और वो कठोर होते हैं, है ना, बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे नमक आपका होता है ना, नमक, साधारण नमक, वो आपके क्रिस्टल के रूप में पाया जाता है और कैसा होता है, कठोर होता है, है ना। और ये भंगुर प्रकृति के भी होते हैं। भंगू भंगुर प्रकृति का मतलब है ये टूट भी जाते हैं। जैसे आपके मिश्री है, नमक है, मिश्री जो आपको तोड़ के टूट जाती है ना, कठोर तो होती है बट टूट जाती है। तो ऐसे नमक जो है, नमक भी टूट जाता है, ये आपके गुण है। आगे बात करते हैं, ये जो है ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये वाली लाइन रेलवे ग्रुप डी में बहुत बार पूछी गई थी कि बताइए जो आयनिक बंध जो होते हैं, आयनिक जो बंध वाले परमाणु होते हैं, बताइए उनके गलनांक क्वथनांक कैसे होते हैं। तो ध्यान रखना है इनके गलनांक वेरी हाई होते हैं, उच्च गलनांक और क्वथनांक होते हैं। आपके जो आयनिक बंध जिन भी जिन भी आपके सबस्टेंस पाए जाते हैं, जिन भी पदार्थों में आयनिक बंध पाया जाता है गाइस, उनके जो गलनांक है यानी कि मेल्टिंग पॉइंट और क्वथनांक यानी कि आपका बॉइलिंग पॉइंट, दोनों ही क्या होते हैं, बहुत ही हाई होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, है ना। आगे बात करते हैं विलेयता यानी कि सोल्यूबिलिटी, यानी कि ये किसके अंदर घुलते हैं। तो ध्यान रखना ये आपके ध्रुवीय विलायक जो होते हैं यानी कि पोलर सोलवेंट होते हैं उनके अंदर घुलते हैं आपके जो आयनिक बंध होते हैं वो आयनिक बंध। जैसे आपका मान लीजिए नमक है तो नमक किसके अंदर घुलेगा, सोलवेंट। कौन सा सोलवेंट, ध्रुवीय। और ध्रुवीय कौन से होते हैं आपके, जैसे पानी है, है ना, पानी है, पानी जो है, पानी आपका क्या होता है, ये तो आपका सार्वत्रिक विलायक होता है, यूनिवर्सल, ये सभी प्रकार को घोल लेता है ज्यादातर जो होता है, तो पानी के अंदर आपके घुल जाते हैं, है ना। आगे बात करें इनकी इनकी जो आपके जो चालकता की बात करें, कंडक्टिविटी की बात करें, तो ध्यान रखना ये ऊष्मा यानी कि हीट का भी चालन करते हैं। जैसे मान लीजिए नमक को आपने गर्म किया तो नमक गर्म हो जाता है। अगर बात करें गलित अवस्था में, यानी कि अगर इनके अंदर वाटर ऐड कर दें तो गलित अवस्था में क्या होता है, ये आपके विद्युत धारा का भी चालन करते हैं। मान लीजिए नमक का पानी है, नमक के पानी में विद्युत धारा आएगी नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी, ध्यान रखना विद्युत धारा बहती है।
आगे बात करते हैं, जब ये किसी भी अन्य पदार्थों से अभिक्रिया करते हैं तो क्या होता है, इनकी जो अभिक्रिया होती है बहुत ही फास्ट होती है। क्या ध्यान रखना है, तीव्र अभिक्रिया होती है। जब ये किसी अन्य पदार्थों से अभिक्रिया करते हैं तो बहुत ही फास्ट तरीके से आपकी अभिक्रिया करते हैं। तो ये सारे आपकी प्रॉपर्टी थी ionic bond की। आगे बात करते हैं कि एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है आपका sodium chloride N A F, sodium आपका फ्लोराइड N H three, ammonia और आपका सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू। चलिए अब मैं आपको यहां पर दिखाता हूं किस प्रकार से आपके जो ionic bond है यहां पर बनते हैं। देखिए तो ionic bond में आपको मान लीजिए N A C L का ही दिखाऊं कि N A C L में आयनिक बंध बनता कैसे है। तो देखिए सोडियम जो होता है, सोडियम उसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वो आता है दो आठ एक, और जो क्लोरीन होता है उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है दो आठ सात, यानी कि इसके पास सत्रह इलेक्ट्रॉन है, है ना, इसके पास क्या है, इसके पास सत्रह इलेक्ट्रॉन है, इसके पास आपके ग्यारह इलेक्ट्रॉन है। तो देखिए दो आठ एक अगर मैं इसके रूप में प्रदर्शित करके दिखाऊं, मान लीजिए ये इसकी पहली कक्षा, ये इसकी दूसरी कक्षा, ये इसकी तीसरी कक्षा। तो देखिए, और अगर इसकी बात करें तो मान लीजिए ये इसकी पहली कक्षा, ये इसकी दूसरी और ये इसकी तीसरी कक्षा। तो देखिए इसके पास पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब यहाँ एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, एक इलेक्ट्रॉन ये रहा। दूसरे में आठ है, मतलब यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है। और तीसरे में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। यहां पर क्या है, यहां पर दो आठ सात है, मतलब इस कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है, इसमें कितने हैं आपके आठ हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। और इस जो बाहर वाली इसमें कितने हैं सात, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः और आपका सात। अब देखिए यहां पर क्या होता है, यह जो इलेक्ट्रॉन है ना वो इस पर चला जाता है इस प्रकार से यहां। तो जैसे इसने एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया ये भाई साहब जाते हैं माइनस के रूप में, और इस जैसे नहीं इसने एक इलेक्ट्रॉन त्याग किया ये भाई साहब जाते हैं प्लस के रूप में, यानी कि यहां पर ये Na है तो Na तो प्लस हो जाता है और यहां पर जो Cl है वो आपके माइनस हो जाता है। बताइए इस प्रकार से आपका ionic bond है, यानी कि आयनिक बंध है वो आपका बनता है। ठीक है, चलिए इसको आप नोट डाउन कीजिए, फिर हम आगे जो आपके दू, दूसरे जो आपके बचे हुए हैं बंद हैं उनके बारे में बात करते हैं। चलिए इसको आप नोट डाउन कीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं सहसंयोजक बंध यानी कि आपका कोवलेंट बॉन्ड के बारे में। ठीक है, तो देखिए जो कोवलेंट बॉन्ड होते हैं ना वो आपके ionic bond और covalent bond में डिफरेंट क्या होता है। देखिए आयनिक जो बंध होता है ना वो आपके आयनों के बीच होता है, मतलब दो आयन है, एक पॉजिटिव आयन है और एक नेगेटिव आयन होता है, तो वहां पर आपके जो बंध बनता है वो आपके आयनिक बंध बनता है। लेकिन सहसंयोजक बंध जो होता है ना ये इनकी संयोजकता के आधार पर बनता है। नाम से पता लग रहा होगा संयोजकता। मान लीजिए कोई तत्व है उसकी अंतिम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन की कमी है और एक दूसरा पदार्थ है जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन की अधिकता है, तो वो क्या करते हैं दो दो इलेक्ट्रॉन का आपस में एक दूसरे में सहभाजन कर लेते हैं कि भाई दो इलेक्ट्रॉन तू दे, दो इलेक्ट्रॉन मैं दूं, और उस प्रकार से वो क्या करते हैं बॉन्ड बना लेते हैं। तो ध्यान रखना है कि सहसंयोजक बंध होता है वो आपके आपके जो गैर आयनिक आपके जो परमाणु होते हैं, एटम होते हैं, उनके बीच बनता है। मतलब ऐसे परमाणु के बीच बनता है जिनमें आयन नहीं हो, यह आपको ध्यान रखना है। ये जो बंध होता है वो इलेक्ट्रॉन के सहभाजन से बनता है और उसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उस पर दोनों ही परमाणुओं क्या होता है, साझा होता है। देखिए आपका सहसंयोजक बंध तीन प्रकार से बन सकता है, एक एकल बंध, एक द्विबंध, एक त्रिबंध। एकल बंध कब बनेगा? जब आपके दो परमाणु हैं वो एक एक इलेक्ट्रॉन आपस में एक दूसरे को देंगे। जैसे मान लीजिए आपका क्लोरीन है, है ना, क्लोरीन, तो इस क्लोरीन के पास क्या है, क्लोरीन के पास सात इलेक्ट्रॉन है। कैसे देखिए, एक दो तीन चार पांच छह और सात, सात इलेक्ट्रॉन है। एक दूसरी क्लोरीन है, उसके पास भी सात इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पांच छह और सात। तो ये करते क्या है, ये आपस में इन एक एक इलेक्ट्रॉन को आपस में क्या कर देते हैं, साझा कर लेते हैं, पार्टनरशिप कर लेते हैं। और देखिए फिर कैसे बनाते हैं, और ऐसे इस प्रकार से ये सी एल टू अणु हो जाता है, एक सी एल टू अणु। इस प्रकार से ये आपके एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करके सी एल टू बना, अणु बना लेते हैं, यानी कि आपका सी एल टू है ये। अब देखिए कैसे बना, देखिए अगर इस Cl के इलेक्ट्रॉन काउंट करें तो छह तो ये रहे और इन दोनों इलेक्ट्रॉन पर इसका भी अधिकार है, मतलब क्लोरीन का अष्टक पूरा हो गया। इस क्लोरीन की बात करें छह इलेक्ट्रॉन तो ये रहे और इन दोनों इलेक्ट्रॉन पर इसका अधिकार है, मतलब इसका अष्टक पूरा है। तो इस प्रकार से अपना अष्टक पूरा करने के लिए जो आपके बॉन्ड बनाए जाते हैं। सिंगल बंध के उदाहरण बात करें तो आपका सी एल टू। बात करें द्विबंध की, तो द्विबंध में क्या होते हैं, दो दो इलेक्ट्रॉन का सहभाजन होता है। जैसे ऑक्सीजन जो है, मान लीजिए ऑक्सीजन की बात करें तो देखिए ऑक्सीजन में क्या होता है, जैसे ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन के पास अंतिम कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, एक दो तीन चार, है ना, एक दो तीन चार और ये पांच और एक छह। इसी प्रकार से दूसरी ऑक्सीजन है, इसके पास भी छह इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार और पांच और छह। तो होता क्या है, जब ये आपके सहसंयोजक बंध बनाते हैं तो वो कैसे बनाते हैं, इस प्रकार से क्या करते हैं भैया, दो दो इलेक्ट्रॉन का सहभाजन कर लेते हैं कि इन दोनों इलेक्ट्रॉन पर दो दो इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, चार, यानी कि इन चारों इलेक्ट्रॉन पर इसका भी अधिकार है, इसका भी अधिकार है। तो जब इसको जरूरत पड़ेगी ये ले लेगा, जब इसको जरूरत पड़ेगी ये ले लेगा। तो इस प्रकार से इनका जो अष्टक है वो यहाँ पर पूरा हो जाता है। कैसे देखिए, जैसे मान लीजिए इस वाले ऑक्सीजन की बात करूं तो इस वाले ऑक्सीजन के पास एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन ये रहे और देखिए इसका सर्किल देखो, चार इलेक्ट्रॉन ये रहे, मतलब इसका अष्टक पूरा है। इस वाले की बात करें तो देखिए एक दो तीन चार और चार ये रहे, इसका सर्किल देखो। इसका मतलब क्या है, इस प्रकार से ये अपना अष्टक पूरा कर लेते हैं सहसंयोजक बंध की मदद से। बात करें तो ऑक्सीजन है, इसका अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा। आगे बात करते हैं त्रिबंध यानी कि ट्रिपल बॉन्ड की। तो ट्रिपल बॉन्ड में क्या होता है, तीन आपके इलेक्ट्रॉन का दो परमाणु होते हैं, आपस में सहभाजन करते हैं, मतलब पार्टनरशिप करते हैं। जैसे आप मान लीजिए जो आपका तीन इलेक्ट्रॉन है वो आपका नाइट्रोजन जो होता है उसमें होता है। तो नाइट्रोजन का जो परमाणु होता है ना, नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, अंतिम कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, है ना। तो होता क्या है यहाँ पर देखिए, नाइट्रोजन जो होता है, नाइट्रोजन है ना, तो नाइट्रोजन के पास वैसे तो पांच होते हैं, लेकिन होता क्या है यहां पर देखिए, ये यहां पर तीन बॉन्ड बनाते हैं आपस में, है ना, दो इलेक्ट्रॉन एकाकी के रूप में रहते हैं। तो यहां पर देखिए होता क्या है, जो नाइट्रोजन होता है उसके पास जो इलेक्ट्रॉन होते हैं लास्ट में वो आपके तीन होते हैं। तो इस प्रकार से तीन इलेक्ट्रॉन इसके है ना। तो देखिए इस प्रकार से इसके पास पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो पांच लिखेंगे, एक दो तीन, और यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पांच, पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं कक्षा में, क्योंकि नाइट्रोजन है वो आपके सात नंबर पे आता है, इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है दो पांच, तो पांच इसके पास इलेक्ट्रॉन है। इसी प्रकार से दूसरे नाइट्रोजन है, इसके पास भी पांच इलेक्ट्रॉन होंगे, एक दो तीन, इसको पास में लिखता हूं, एक दो तीन चार पांच, इस प्रकार से। तो होता क्या है गाइस, यहां पर देखिए, यहां पर क्या होता है कि ये जब आपस में सहसंयोजक बंध बनाते हैं तो इस प्रकार से बनेगा सहसंयोजक बंध, भाई तीन तीन इलेक्ट्रॉन का सहभाजन करके। तो अब देखिए इनका जो अष्टक है यहां पर पूरा हो जाएगा, इनका जो अष्टक है यहां पर गाइस पूरा हो जाता है। देखिए अगर इनकी बात करें, देखिए इस वाले नाइट्रोजन की बात करें, देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, अष्टक पूरा। इस वाले नाइट्रोजन की बात करें एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो इस प्रकार से गाइस इस प्रकार से बनते हैं आपके सहसंयोजक बंध, एकल बंध, द्विबंध, त्रिबंध है। बस क्या ध्यान रखना है कि सहसंयोजक जो बंध होता है उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, जितने इलेक्ट्रॉन का साझा वो करेगा इतने का वो करेगा, यानी कि बराबर मात्रा में इलेक्ट्रॉन का सहभाजन करके आपके क्या बनते हैं, आपके बंध बनाए जाते हैं। तीन प्रकार के होते हैं, एकल बंध, द्विबंध और त्रिबंध। इनके गुण की बात करें, इनकी प्रॉपर्टीज की बात करें तो देखिए इनमें भौतिक अवस्था जो होती है ना, इनकी जो भौतिक अवस्था होती है वो तीनों ही होती है। ठोस भी हो सकते हैं, द्रव भी हो सकते हैं और गैस भी हो सकते हैं, तीनों ही हो सकते हैं। जो सहसंयोजक बंध होते हैं ठोस, द्रव, गैस तीनों ही अवस्थाओं में पाए जाते हैं। यहां पर आपको एक चीज ध्यान रखनी है, ये क्या होते हैं, मृदु होते हैं। मृदु का मतलब इजीली ब्रेक होने वाले। लेकिन यहां पर एक अपवाद है जो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, हीरा। हीरा जो होता है ना, डायमंड, और आपका रेत जो होती है, बालू रेत, वो आपके सहसंयोजक बंध में ही आते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, बहुत ही कठोर होते हैं। आपको पता होगा हीरा पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे कठोरतम पदार्थ है, ये आपको पता होना चाहिए। तो हीरा है वो आपका सहसंयोजक बंध होता है, लेकिन क्या होता है, बहुत ही कठोर होता है, ये आपको ध्यान रखने हैं। आगे बात करते हैं इनके जो गलनांक होते हैं, यानी कि इनके बॉइलिंग पॉइंट और आपके जो मेल्टिंग पॉइंट होते हैं, दोनों ही क्या होते हैं, बहुत ही कम होते हैं, बहुत ही लो होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है ये गलनांक है और जो क्वथनांक है बहुत ही कम होते हैं। अगली बात करते हैं इनकी चालकता। तो ध्यान रखना है कि ये क्या होते हैं, विद्युत के कुचालक होते हैं। क्या होते हैं, विद्युत और ऊष्मा के कुचालक होते हैं। लेकिन इसका अपवाद है, और ये जो क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ग्रेफाइट जो होता है, ग्रेफाइट आपके सहसंयोजक बंध ग्रेफाइट के अंदर पाया जाता है, लेकिन इसमें विद्युत धारा बहती है। विद्युत धारा क्यों बहती है, इसका कारण यह है कि मैं आपको बता दूं, जो ग्रेफाइट होता है ना, ग्रेफाइट की संरचना के अंदर एक कार्बन से तीन अन्य कार्बन जुड़े हुए होते हैं, एक कार्बन से तीन अन्य कार्बन जुड़े हुए होते हैं। इस वजह से यहां पर क्या होता है, एक मुक्त इलेक्ट्रॉन, एक फ्री इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, और उस फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से ही जो आपका ग्रेफाइट होता है उसमें विद्युत धारा क्या होता है, चालन होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपका जो ग्रेफाइट होता है उसके अंदर covalent bond पाया जाता है, लेकिन फिर भी वह विद्युत धारा का चालन करता है।
क्योंकि जो आपके covalent bond वाले जो आपके एलिमेंट आपके जो पदार्थ होते हैं उनमें विद्युत धारा का चालन नहीं होता, यानी कि विद्युत के कुचालक होते हैं। आगे बात करते हैं इनकी विलेयता यानी कि सोल्युबिलिटी, यानी कि ये किसमें घुलते हैं। तो गाइस ये आपके घुलते हैं अध्रुवीय विलायक नॉन पोलर आपके सोलवेंट होते हैं उनमें, और आपके जो कार्बनिक यानी कि ऑर्गेनिक जो आपके सोलवेंट होते हैं उनके अंदर घुलते हैं। तो ये था आपका सारा का सारा सहसंयोजक बंध के बारे में आपको ध्यान रखना है। चलो दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आपका उपसहसंयोजक जो बंध होता है उसकी क्या विशेषता होती है, कैसे उपसहसंयोजक बंध बनता है। तो देखिए ये इसी का ही भाई होने को तो सहसंयोजक बंध का, लेकिन सहसंयोजक बंध और उपसहसंयोजक बंध दोनों में डिफरेंट ये होता है कि जो सहसंयोजक जो बंध होता है ना, सहसंयोजक बंध उसमें तो सहसंयोजक बंध होता है उसमें क्या होता है, आपके दो परमाणु होते हैं वो समान मात्रा में इलेक्ट्रॉन का साझा करके बंध बनाते हैं। लेकिन उपसहसंयोजक बंध जो होता है ना, इसमें क्या होता है, सिर्फ एक ही परमाणु जो होता है वो दूसरे परमाणु को इलेक्ट्रॉन देता है। और इलेक्ट्रॉन कैसे देता है, इलेक्ट्रॉन पेयर के रूप में, मतलब दो देगा, चार देगा, छह देगा, मतलब ऐसे दो आपके पेयर के रूप में देता है, युग्म के रूप में। तो देखिए अब पढ़ते हैं उपसहसंयोजक बंध के बारे में। अब देखिए उपसहसंयोजक जो बंध है ना, इसकी दो कंडीशन है कि उपसहसंयोजक बंध कब बनेगा। पहली कंडीशन तो यह है कि जो भी तत्व यहां पर जो भी तत्व जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है उसके पास अपना अष्टक पूरा होने के बाद कम से कम एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होना चाहिए। इसका मतलब यह है जो तत्व इलेक्ट्रॉन देना चाहता है उसको अपना अष्टक पूरा होने के बाद उसके पास कम से कम एक एकाकी इलेक्ट्रॉन, एकाकी इलेक्ट्रॉन का मतलब कम से कम एक ग्रुप होना चाहिए, मतलब एक पेयर होना चाहिए, मतलब दो इलेक्ट्रॉन कम से कम उसके पास होने चाहिए। आगे बात करते हैं जो तत्व इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना चाहता है उसके पास भी कम से कम दो इलेक्ट्रॉन की कमी होनी चाहिए, तब जाके आपका उपसहसंयोजक बंध बनता है। देखिए कहां कहां बनता है इसके बारे में बताते हैं। इसके दो एग्जाम्पल है, एक आपका है ऑक्सीजन, एक आपका है जो नाइट्रिक अम्ल होता है वो। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है जो आपके पूछे जाते हैं। अब मैं आपको जो ऑक्सीजन है और आपका नाइट्रिक अम्ल है इनको यहां पर डिटेल से बताता हूं कि कैसे ये आपके उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं। देखिए तो ऑक्सीजन जो होता है ना, ऑक्सीजन इसमें क्या होता है कि जो दो ऑक्सीजन होते हैं इनके बीच तो डबल बॉन्ड पाया जाता है, और यहां पर क्या होता है, यहां पर यहां पर देखिए इसके जो इलेक्ट्रॉन होते हैं इस वाले के, ये पूरे के पूरे इस इस वाले दूसरी ऑक्सीजन को चले जाते हैं। देखिए आपके सामने डायग्राम ड्रॉ करता हूं। मान लीजिए ये आपकी पहली वाली ऑक्सीजन है, ये आपकी दूसरी वाली ऑक्सीजन है और ये आपकी तीसरी वाली ऑक्सीजन है। तो होता क्या है, एक ऑक्सीजन के पास छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, अंतिम कक्षा में बताया था वही ऑक्सीजन होता है वो आठवें नंबर पे आता है। इसके पास जो संयोजकता में, संयोजकता कोष में वैलेंसी सेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कितने होते हैं, छह होते हैं। तो देखिए इन सबके पास छह छह इलेक्ट्रॉन है, यानी कि इसके पास भी छह, इसके पास भी छह। बना देता आपके सामने एक दो तीन चार पांच छह।
इसके पास भी छह, एक दो तीन चार पाँच छह, और इसके पास भी छह, एक दो तीन चार पाँच छह। तो गाइस इस प्रकार से इनके पास छह छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब देखिए होता क्या है, होता यहां पर यह है कि यहां पर इनमें क्या होता है, जो दो ऑक्सीजन होती है उनके बीच तो दो दो इलेक्ट्रॉन का सहभाजन होता है इस प्रकार से, यानी कि इसके दो इलेक्ट्रॉन है, इनको मैं यहां पर ले लेता हूं बीच में, और इसके ये दोनों इलेक्ट्रॉन है इनको मैं ले लेता हूं यहां पर। तो पहले जो दो ऑक्सीजन है इनके बीच तो क्या बनता है इस प्रकार से सहसंयोजक बंध। कैसे बनेगा, सहसंयोजक बंध बनेगा इस प्रकार से, बन गया ये। अब देखिए यहां पर इस प्रकार से यह सहसंयोजक बंध बन गया, ठीक है। अब देखिए यानी कि इन दोनों के बीच तो सहसंयोजक बंध बन गया दो दो इलेक्ट्रॉन की मदद से। अब यहां पर ये जो बचा है ना, ये इनके बीच बनता है उपसहसंयोजक बंध, और इसमें क्या होता है कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो है इसको चले जाता है। कैसे देखिए, इन दोनों इलेक्ट्रॉन को मैं लिख रहा हूं इसके पास यहां पे यहां पे, तो इस प्रकार से ये बनेगा आपका उपसहसंयोजक बंध। अब देखिए उपसहसंयोजक बंध की कंडीशन यहां पर सेटिस्फाई हुई या नहीं। देखिए कि भाई अष्टक पूरा होने के बाद जो आपका देने वाला है उसके पास कम से कम एक एकाकी इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। ऑक्सीजन के पास अष्टक पूरा होने के बाद एकाकी इलेक्ट्रॉन बचा हुआ था ना, ये बच रहे, देखो इसने अपना अष्टक पूरा किया, इसके पास एक और एक दो, दो एकाकी इलेक्ट्रॉन है। दूसरा दूसरा जो लेने वाला है दूसरा परमाणु, उसके पास एक इलेक्ट्रॉन युग्म की कमी होना चाहिए। बिल्कुल इसके पास छह इलेक्ट्रॉन थे, मतलब एक पेयर की कमी थी। अब देखिए यहां पर इसको समझिए, इस डायग्राम को अच्छे से समझिए कि भाई किस प्रकार से यहां पर उपसहसंयोजक बंध है। तो देखिए अगर हम इस वाले की बात करें दोनों के बीच, तो इनके बीच तो सहसंयोजक बंध बन रहा है, इन दोनों के बीच दो दो इलेक्ट्रॉन का सहभाजन से। अब यहां पर इसकी बात करें इस वाले की, इस इन इनकी, तो देखिए यहां पर ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ना, ये इस वाली ऑक्सीजन के हैं। ऐसा नहीं है कि एक इसका है और एक इसका है, ध्यान रखना है। यहां पर जो ये दोनों इलेक्ट्रॉन है ना, ये इस वाले के हैं, इसके नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये इस वाले के नहीं, अगर मान लो इस वाले के इलेक्ट्रॉन है, इनको मैं अलग से दर्शा दूं, इस इस सिंबल से दर्शा दूं, एक दो तीन चार पांच और छह, तो ध्यान रखना है कि ये इसके नहीं है, ये तो भैया इसी के ही है। तो इसने क्या कर दिए, इसने इसके साथ उप सहसंयोजक बंध बना दिया और इसके इलेक्ट्रॉन इसको दे दिए। ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रॉन दे दिए का मतलब ये नहीं है कि भाई इसके छोड़ के इसको चले जाएंगे, मतलब इसके पास भी रहेंगे लेकिन सहभाजन कर दिया। तो इस प्रकार से बनता है उप सहसंयोजक बंध, यानी कि जब एक आपका परमाणु होता है अपने इलेक्ट्रॉन को दूसरे परमाणु के साथ क्या करता है, सहभाजन करता है, लेकिन दूसरे वाला इसको कुछ नहीं देता, यह आपको ध्यान रखना है। मतलब इसमें जो इलेक्ट्रॉन है सिर्फ इसी के ही है, इस वाले के नहीं है। यह आपका कहलाता है उप सहसंयोजक बंध। चलिए आपके सामने जो एच एन ओ थ्री है इसका भी हम क्या करते हैं, इसका भी पोस्टमार्टम करते हैं आपके सामने। एच एन ओ थ्री है वो किस प्रकार से यहां पर आपका एक उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं, इसको देखते हैं। इसको मेरे को रिमूव करना पड़ेगा, देखिए, ठीक है, इसको मैं आपको हटा देता हूं। देखिए तो एच एन ओ थ्री को देखते हैं, तो एच एन ओ थ्री में क्या होता है, इस प्रकार से एक जो नाइट्रोजन होता है वो अपने जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इसको दे देता है। देखिए सबसे पहले आते हैं नाइट्रोजन के ऊपर, तो नाइट्रोजन उसको हमको रखना पड़ेगा भैया बीच में। तो नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, नाइट्रोजन के पास पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन है उसके उसका अगर इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखेंगे तो नाइट्रोजन है वो सात नंबर पे आता है और दो और पांच, यानी कि अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच। तो हम क्या करेंगे, जो नाइट्रोजन है नाइट्रोजन उसके पास पांच इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो भैया इसके पांच इलेक्ट्रॉन हमने बना दिए, ये एक इस प्रकार से एक दो तीन चार पांच, पांच इलेक्ट्रॉन हमने बना दिए नाइट्रोजन के। अलग थोड़ा सिंबल मैंने थोड़ा चेंज कर दिया है ताकि आपको ज्यादा समझ आ जाए। चलिए अब क्या करेंगे, अब यहां पर एक ऑक्सीजन इधर, एक इधर, एक ऊपर, एक ऑक्सीजन इधर है, है ना, ये रही, एक ऑक्सीजन ये रही और एक ऑक्सीजन ये रही और एक हाइड्रोजन इधर है, इस प्रकार से। तो अब देखिए आपको पता होगा ऑक्सीजन के पास छह छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो देखिए इस इलेक्ट्रॉन के पास, इस ऑक्सीजन के पास छह इलेक्ट्रॉन देंगे, एक दो तीन चार पांच और छह। इसको भी छह देंगे, एक दो तीन चार पांच और छह। इसको भी हम देंगे छह, एक दो तीन चार पांच और छह। और हाइड्रोजन के पास तो एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, उसको मैंने ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया। पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, यहां से शुरू करते हैं। देखिए H और O के बीच एक क्या है, एकल बंध है। और एकल बंध जो होता है ना, एकल बंध का मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा किया है। ये क्या है, सहसंयोजक बंध, मतलब हाइड्रोजन ने और ऑक्सीजन ने एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा किया। इसका मतलब क्या है कि भैया एक इलेक्ट्रॉन इसका, एक इलेक्ट्रॉन इसका। तो इसको मैं कर, ऐसे कर देता हूं कि एक तो इसका देखिए ये गहरा वाला इसका है और हाइड्रोजन का ये खाली वाला है। तो इस प्रकार से हाइड्रोजन और यहां पर इस ऑक्सीजन के बीच बंध बन गया पहला वाला, ठीक है। अब यहां पर आते हैं इसके बारे में और इसके बारे में। तो देखिए यहां पर जो नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन का और इस ऑक्सीजन के साथ केवल एक बंध बन रहा है, मतलब एक जो ये वाला जो है एक इलेक्ट्रॉन वो इसके एक एक्स है ना, इसके एक्स को मैं इधर लेके आता हूं इधर, और इसके एक इलेक्ट्रॉन को मान लीजिए कोई सा भी एक इलेक्ट्रॉन है, इस वाले इलेक्ट्रॉन है, इसको मैं यहां पर लगा देता हूं। तो इस प्रकार से इनके बीच सहभाजन जो बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा। देखिए ये बन गया। अब बात करते हैं इन दोनों के बीच, तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच बनेगा डुअल बॉन्ड। और डुअल बॉन्ड कब बनेगा, दो इसके और दो इसके लूं तो दो इसके जो है, एक ये रहा एक ये रहा, इनको भैया मैंने ले लिया इधर और इधर ले लिया। तो देखिए ऐसे बनाएंगे इनका, यहां पर बन गया। अब देखिए अब यहां पर क्या होगा, यहां पर जो दो ये बचे ना, एक ये बच गया एक ये बच गया, ये दोनों भैया इसको चले जाएंगे, ये दोनों हम दे देंगे इसको। कैसे देखिए ये x इधर एक x इधर, तो देखिए जो ऑक्सीजन ये वाली है इसका होगा इस प्रकार से, और मैं रेड वाले से आपको अलग करके दिखा दूं, नो नाइट्रोजन है वो देखिए कैसे होगा। नाइट्रोजन जो होगा ना वो आपका आएगा इस प्रकार से, ये नाइट्रोजन का है बीच वाला, ऐसे। तो देख लीजिए आप, अब देख लीजिए यहां पर कि सहसंयोजक बंध समझ आया नहीं आया। देखिए इस नाइट्रोजन का अगर हम अष्टक देखें तो देखिए इसके इसका गोला देखिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ हो गया ना अष्टक पूरा। किसी का भी देख लीजिए अष्टक पूरा। इस हाइड्रोजन का देखें तो हाइड्रोजन का गोला देखिए ये रहा, एक और एक दो, हाइड्रोजन के पास तो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए है ना, अष्टक पूरा। इसके बारे में बात करें इस ऑक्सीजन की, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसका खत्म। इसका देखें एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसका खत्म। इस वाले का देखें ऑप्शन एक दो तीन छह, तो ये रहे सात आठ। तो गाइस इस प्रकार से यहां पर आपका उपसहसंयोजक यौगिक होता है, वो उपसहसंयोजक बंध आपके बनता है। तो ये आपका था उपसहसंयोजक बंध। चलिए लास्ट में हम देख लेते हैं hydrogen bonding, hydrogen bond कैसे बनता है। आप इसको एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं, ओके ओके ये है ना रोज भूल जाता हूं मैं, आपने कई बार देखा होगा वीडियो में ना ये छूट जाता है, ठीक है, जब मैं ब्रेक लेता हूं ना बीच में तो ये रह जाता है और फिर आवाज में प्रॉब्लम होती है। चलिए अब बात करते हैं लास्ट में हाइड्रोजन बॉन्ड की, यानी कि हाइड्रोजन बंध की। हाइड्रोजन बंध होता क्या है? तो देखिए जब हाइड्रोजन का जो परमाणु होता है वो अधिक विद्युत ऋणी परमाणु होते हैं उनके बीच आ जाता है। अब ये विद्युत ऋणी क्या होती है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, यानी कि विद्युत ऋणता क्या होती है कि इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की जो प्रवृत्ति होती है ना, इलेक्ट्रॉन को आकर्षित कर आकर्षित करने की टेंडेंसी, उसे हम बोलते हैं आपका विद्युत ऋणता, यानी कि विद्युत आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अब ये होती क्या है? होती यह है कि जो तत्व होते हैं जिनके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन कमी होती है ना, उनकी विद्युत ऋणता ज्यादा होती है, और जिन तत्वों के पास इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है उनकी कम, उनमें क्या होती है, विद्युत ऋणता कम होती है। देखिए सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न आपको ध्यान रखना है, विद्युत ऋणता याद आता ही फोन याद आना चाहिए। क्या याद आना चाहिए? फोन। विद्युत ऋणता याद आते ही फोन याद आना चाहिए, यानी कि सबसे अधिक विद्युत ऋणता होती है फ्लोरीन की, उसके बाद में ऑक्सीजन की, उसके बाद में नाइट्रोजन की। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है कि सबसे अधिक विद्युत ऋणी, most electronegativity, most electronegative जो आपका एलिमेंट होता है फ्लोरीन होता है, ध्यान रखना है। ऑक्सीजन, उसके बाद में उसके बाद में नाइट्रोजन। तो अगर आपका हाइड्रोजन जो एटम है ना वो अगर इनके बीच में आ जाता है कहीं पे, फ्लोरीन है, दो फ्लोरीन से गिर जाए है ना, ना ऑक्सीजन से गिर जाए, नाइट्रोजन से गिर जाए, तो फिर होता क्या है, यहां पर इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपके हाइड्रोजन बॉन्ड की विशेषता है, परिभाषा है। अब देखिए hydrogen bonding होते हैं दो प्रकार के होता है, एक आपका होता है अंतःअणुक, इसको बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर, और एक होता है अंतरा अणुक यानी कि इंटरमोलिकुलर। अब देखिए इन दोनों में डिफरेंट क्या है। अंतःअणुक जो होता है इंट्रामोलिकुलर, ये एक ही अणु में उपस्थित जो अलग अलग एक ही जो अणु होता है ना, एक ही अणु, उसमें उपस्थित दो अलग अलग जो आपके परमाणु होते हैं, जब उनके बीच अगर आपका हाइड्रोजन आ जाता है तो आपका बन जाता है अंतःअणुक। जैसे मान लीजिए ये है आपका, अगर यहां पर देखिए ये इधर एन ओ टू है, ये आपकी बेंजीन की संरचना में एन ओ टू ऊपर है और OH यहां पर है, ठीक है। तो यहां पर क्या है, यहां पर देखिए अगर मैं इसको और बड़ा करके दिखाऊं आपको तो यहां पर देखिए मैंने खोल के खोल के आपको बता दिया है एन ओ टू, देखिए एन ओ टू, देखिए इस प्रकार से एन ओ टू और यहां पर OH, इसको मैंने OH लिख दिया। तो यहां पर अब देखिए यहां पर जो आपका ये हाइड्रोजन भाई साहब है ना, ये इधर से ऑक्सीजन के पास आ गया, इधर से ऑक्सीजन, मतलब यह विद्युत ऋणी तत्वों के बीच में आ गया, दो ऑक्सीजन के बीच में आ गया, और ऑक्सीजन एक विद्युत ऋणी एलिमेंट होता है। जब आपके हाइड्रोजन दो विद्युत ऋणी तत्वों के बीच आ जाता है तो ध्यान रखना है वहां पर बनता है hydrogen bonding. तो यहां पर क्या हो जाता है, चोरी चोरी चुपके चुपके क्या बन जाता है, hydrogen bonding बन जाता है, उसे बोलते हैं अंतःअणुक यानी कि इंट्रा मोलिकुलर, ठीक है। आगे बात करते हैं दूसरा जो होता है आपका होता है अंतरा अणुक यानी कि इंटरमोलिकुलर। इसमें क्या होता है, इस प्रकार का जो हाइड्रोजन बंध होता है उसमें क्या होता है कि दो अलग अलग जो आपके परमाणु मॉलिक्यूल होते हैं, दो अलग अलग आपके जो अणु होते हैं, उनके बीच जो पदार्थ होते हैं, अब उनके उनके बीच जो आपके परमाणु होते हैं ना, एटम, उनके बीच अगर आपका हाइड्रोजन आ जाता है ना तो आपका बनता है अंतरा अणुक यानी कि इंटरमोलिकुलर। कैसे देखिए, मान लीजिए ये आपके वाटर के अणु हैं, दो वाटर के अणु, एक जल का अणु ये रहा एच टू ओ, एक ये रहा। यहां पर क्या होता है, यहाँ पर ये आपके, यहाँ पर इधर ऑक्सीजन है, इधर ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर दोनों ऑक्सीजन के बीच ये हाइड्रोजन बंध बन गया ना, तो यहाँ पर इस प्रकार से ये hydrogen bonding यहाँ पर बन जाती है। यानी कि जब हाइड्रोजन दो अधिक विद्युत ऋणी तत्वों के बीच आ जाता है तो यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये hydrogen bonding होता है। अब देखिए hydrogen bonding में आपको एक ध्यान रखना है, जब हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है तो कोई भी आपका जो अणु है उसका अणुभार बढ़ जाता है, है ना, उसका अणुभार यानी कि मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जा, बढ़ जाता है। ये प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मॉलिक्यूलर मास या मॉलिक्यूलर वेट जो आप कहें वो यहां पर बढ़ जाता है। अणुभार जो होता है ना वो किसी भी आपका जो अणु है उसका मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है, देखिए मान लीजिए एक जल का अणु था, ये दो जल के अणु हो गए, तो यहां पर क्या होता है hydrogen bonding आने के कारण दोनों अणु आपस में जुड़ गए। तो पहले क्या था, मान लीजिए एक अणु है, इसका अट्ठारह यूनिफाइड था, इसका अट्ठारह यूनिफाइड, तो जितने जुड़ेंगे उतना ही अणुभार बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा। तो hydrogen bonding में आपको क्या ध्यान रखना है, इनका अणुभार बढ़ता रहता है। तो गाइज ये थे आपके बॉन्डिंग यानी कि रासायनिक बंध। एक आपका होता है धात्विक बंध। तो धातुएं आपस में जिस बॉन्ड से, जिस बंध से आपस में जुड़ी हुई होती हैं, धातुएं जो होती हैं जिस बंध से आपस में जुड़ी हुई होती हैं उन्हें धात्विक बंध कहते हैं। उसके बारे में ज्यादा डिटेल नहीं है, ठीक है गाइज। तो ये था आपका हाइड्रोजन, आपका बॉन्डिंग, ओके, आपका जो chemical bond है, रासायनिक बंध है वो। और गाइज अगली जो क्लास होगी उसमें करेंगे हम क्या करें बताइए, उसमें रासायनिक अभिक्रियाएं वाला चैप्टर शुरू करें या फिर आपके जो आधुनिक आवर्त सारणी। मैं सोच रहा हूँ कि आधुनिक आवर्त सारणी भी एक अच्छा टॉपिक है, उसको भी कराना है। और आपका रासायनिक अभिक्रिया, क्योंकि अपने रासायनिक समीकरण पढ़े हैं, रासायनिक समीकरण संतुलित करना है, तो मैं सोच रहा हूँ रासायनिक जो अभिक्रियाएं हैं वो वाला चैप्टर पढ़ ले, केमिकल जो आपका रिएक्शन है कितने प्रकार की होती है वो वाला चैप्टर पढ़ लें। और फिर अपन जो अपना आधुनिक आवर्त सारणी वाला चैप्टर है है ना, आपके बोर मॉडल है है ना, उनके बारे में पढ़ें। तो आप लोग कमेंट बता दीजिएगा, फिर हम देखते हैं कौन से वाला चैप्टर पढ़ें। ओके गाइज, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल पर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।